Hello students, welcome back our channel S R study solution. इस वीडियो में हम बी ए सिक्स सेम के play the Merchant of Venice के बारे में जानेंगे, जो कि विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है। आइए इसके हम लॉन्ग क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा comment on the trial scene, यानी कि मुकदमे के दृश्य पर हमें टिप्पणी करनी है, यानी कि मुकदमे में क्या-क्या होता है। तो आंसर में हम लिखेंगे the trial scene is the most important scene in the play. जो trial scene है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट सीन है इस प्ले में। According to the condition of the bond, Shylock is free to cut a pound of flesh from Antonio body, यानी कि बॉन्ड की कंडीशंस के अनुसार Shylock is free, Shylock free है to cut a pound of flesh, यानी कि एक टुकड़ा मांस का काटने के लिए एंटोनियो के शरीर में से, from Antonio's body. The duke request to show mercy to Antonio. जो ड्यूक होता है वो प्रार्थना करता है वो उससे शाइलॉक से कि वो एंटोनियो पर दया दिखाए। बट शाइलॉक इज अनमूव्ड, पर शाइलॉक ऐसा नहीं करता। Then Portia enters the court, तब पोर्शिया कोर्ट में एंटर करती है disguised as a young lawyer, यानी कि एक यंग लॉयर के भेष में। फिर नेक्स्ट है हमारा she says that bond is legal. वह कहती है कि जो बॉन्ड है पूरी तरह से कानूनी है। And Shylock can cut one pound of flesh, और शाइलॉक एक पाउंड फ्लैश को काट सकता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है when Shylock is about to cut the flesh, जब शाइलॉक फ्लैश को काटने के लिए आगे बढ़ता है, शी स्टॉप्स हिम, वह उसे रोक देती है। She says that bond is about one pound of flesh only. वह कहती है कि बॉन्ड केवल एक पाउंड मांस के बारे में है। He should not shed even a single drop of blood, उसने एक बूंद खून भी नहीं बहाना है। If he does so all his property will be confiscated, अगर वह ऐसा करेगा तो उसकी सारी संपत्ति जब्त हो जाएगी। Now Shylock says that he will drop the case against Antonio. अब शाइलॉक कहता है कि वह एंटोनियो के विरुद्ध अपना मुकदमा वापस ले लेगा। If he is paid three times the sum due, यदि उसे तीन गुना राशि मिल जाए, यानी कि जो उसने रुपए उसको एंटोनियो को उधार दिए हैं उससे उसके तीन गुना मिल जाए तो वह केस को वापस ले लेगा। But Portia says that he can have only the penalty mention in the bond. मगर पोर्शिया कहती है कि उसे केवल बॉन्ड में वर्णित हर्जाना ही मिलेगा। Shylock says that he will satisfied if only the original amount is paid to him. Shylock कहता है कि अगर उसे वही राशि मिल जाए जो उसने दी थी तो वह वह संतुष्ट हो जाएगा। But Portia says that it is also not possible. मगर पोर्शिया कहती है कि यह भी संभव नहीं है।
Now Shylock says that he will drop the case against Antonio. अब साइलोक कहता है कि वह एंटोनियो के विरुद्ध अपना मुकदमा वापस ले लेगा। But Portia says that there is a law of Venice. लेकिन पोर्शिया कहती है कि वेनिस का एक कानून है। If a person tries to take the life of a citizen of Venice, his half property will be given to the aggrieved party. यानी कि if a person tries to take the life of a citizen of Venice, अगर कोई व्यक्ति वेनिस के किसी नागरिक की जान लेने का प्रयत्न करता है, his half property will be given to the aggrieved party, उसकी आधी संपत्ति पीड़ित व्यक्ति को दे दी जाएगी। The other half will be confiscated by the state, और आधी राज्य द्वारा जब्त कर ली जाएगी। His own life will be at the mercy of the duke, उसका अपना जीवन ड्यूक की दया पर निर्भर होगा। Shylock agrees to all these condition and Antonio's life is saved. Shylock इन सारी कंडीशन को मानने के लिए एग्री हो, हो जाता है, यानी कि सहमत हो जाता है और एंटोनियो की लाइफ बच जाती बच जाती है। In this way the trial scene is very important from dramatic point of view. इस प्रकार नाटक के दृष्टि से मुकदमे का दृश्य का बहुत महत्व है। It is the climax of the bond story. यह बॉन्ड कहानी का चरम शिखर है। Antonio is saved from the clutches of Shylock because of the wisdom of Portia. Portia की अक्लमंदी द्वारा एंटोनियो शाइलॉक के चंगुल से बच जाता है। The trial scene is a masterpiece of dramatic writing. मुकदमे का दृश्य नाटक लेखन की श्रेष्ठ कृति है। It throws light on the characters of Shylock and Portia. यह शाइलॉक तथा पोर्शिया के चरित्रों पर प्रकाश डालता है। We come to know that Shylock is very cruel and Portia has the finest quality. हमें पता चलता है कि शाइलॉक बहुत क्रूर है और पोर्शिया में बहुत फाइनेस्ट क्वालिटी, अच्छे गुण हैं। तो ये हमारी वीडियो थी trial scene के ऊपर। I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, धन्यवाद।